बरसात के बाद सारे पहाड़ और जो आसमान पे धूल लग रही थी ना, हल्की फुल्की धूल लगती थी।
देखिए मेरी अगर ये चली जाएगी एक और आ सकती है, बीवी आ सकती है, मैं चला जाऊंगा एक हस्बैंड आ सकता है, बच्चे और पैदा हो सकते हैं। पर अगर माँ बाप चले गए ना, उनका धरती पे कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। और श्रीमती जी के चाय बिस्किट हो गए हैं चालू। पूरे मेहनत की इसने ऐसी तैसी कर दी है।
चार महीने की मेहनत हो गई, की नहीं है, हो गई। अब क्या आ, गए थे दिल्ली में तो क्या वहाँ अपना परहेज शुरू रखती है ऐसी टेंशन में? तो सब यार शर्मा जी अपनी जिंदगी जी लेना तो फिर शुरू करनी है। एक बार चाय पी लूं मैं पहले, पहले ही लेके खड़े हो गए मोबाइल।
गई है सुबह सुबह, पता नहीं क्या बना रही है।
सूजी के चीले।
देखिए ध्यान से बनाइए, कोई बोलेगा कि देखो माता जी चली गई हैं, चीले खा रहे हैं।
इसी के बाद पे एक बात याद आ गई है कि भाई कईयों को कई ना डेथ होती है, कुछ कुछ दुख होता है तो खाना छोड़ देते हैं। मेरे साथ उल्टा होता है, मैं खूब खाती हूँ। आपको पता है कि मैं कितना कंट्रोल कर रही थी चार महीने से, लेकिन जो ये सत्रह अठारह दिन गए ना, मेरा मतलब मैं इतना खा रही थी कि मैं खुद से हैरान थी कि मैं क्यों खा रही हूँ। वही इसीलिए कि एंजाइटी जब होती है ना अंदर से, तो मेरे से खाया जाता है, खा के अपना थोड़ा सा मतलब रिलीज किया जाता है कि खा लूं। ये नहीं होता कि भाई कि आप खा रहे हो तो आपको दुख नहीं है।
हाँ जी, कितना हो गया?
साढ़े इक्यावन किलो। अब तो सब खुश होंगे, तो भाभी जी इतना वेट लॉस कर लिया, अड़तालीस से साढ़े इक्यावन किलो पे आ गई हूँ।
कुछ चीजें है ना, मेरी भी थोड़ी सी भ्रांति दूर हुई है इस हमारी माता जी के जाने के बाद, कि खाने से, घूमने से, कोई कोई भी किसी भी तरह की हरकत करने से कि भाई कोई घूमने जा रहा है, शॉपिंग करने जा रहा है, डेथ के बावजूद इससे दुख और खुशी का कोई लेना देना कुछ ज्यादा है नहीं। जो सेंसिटिव लोग होते हैं ना भाई, उनकी अलग अलग प्रॉब्लम होती है, खासकर इमोशनल का। जैसे हमेशा आदमी उसे एक, एक भाव में, एक धारा में नहीं रह सकता। उससे उभरने के लिए बहुत सारी चीजें लोग करते हैं जो कि मेरे को अब समझ आई है। इसके बावजूद भी सोचिए कि माता जी का देहांत पच्चीस नवंबर को हुआ। पच्चीस नवंबर से पहले मैं कुछ और सोचता था, पर जब मैं इस टफ सिचुएशन से गुजरा हूँ, मैंने चीज़ों को एनालाइज किया दूसरे तरीके से पचास साल की उम्र में, तो थोड़ी सी चीज मतलब मेरी वो सोच बदली है। वही चीज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। से नारियल कौन तोड़ता है भाई?
छील रही हूँ इसको, और रिकॉर्डिंग छोड़ के ना कुछ काम धाम कर लो। हाँ
ज़्यादा तू रिकॉर्डिंग कर रही है, मैं करता हूँ भाई, काम तो करना, ये भी तो काम ही है।
हाँ मैं कर।
अच्छा तू भी और सब्सक्राइबर की तरह कह रही है और कुछ काम शर्मा जी करते क्या?
ये देखिए सब पूछते हैं काम क्या करते हैं, ये शर्मा जी का स्टाइल है। <laughs> एक छील रहा है तो दूसरा आगे बैठ गया रिकॉर्डिंग करने के लिए।
<laughs> तो भाई पता है क्या, बहुत सारे लोग यार, पहले देखो मैं तीन चार साल तो कुछ काम नहीं किया, पर अब YouTube पे इतने सारे वीडियो बनाने के बावजूद भी कोई पूछता है कि शर्मा जी काम क्या करते हो, भाई अट्ठारह से बीस घंटे एक वीडियो को बनाने में लगते हैं। अब ये इसको तो यार काम मान लो यार, फुल टाइम काम है।
<laughs>
जितने आठ नौ घंटे की आप नौकरी करते हो उससे डबल हम मेहनत कर रहे हैं, तो ये काम ही है भाई,
काम से ज्यादा है ये।
काम से दुगना है, दुगनी मेहनत है इसमें।
<laughs> कितनी बार पोज करते हैं, पिक्चर पिक्चर की तरह करवाते हैं।
चल चल बहुत जुलूस, अरे अरे जुलूस निकाल दिया, बस बंद कर।
<laughs>
हम्म
अब की बार हमारी दिवाली की लड़ियां भी अभी तक लगी हुई हैं, क्योंकि पीछे से चले गए थे दिवाली से एक दिन पहले ही। तो अब शर्मा जी को एक काम और करना पड़ेगा उतारने का। और बाहर देखिए कैसी झमाझम बारिश हो रही है। अभी तो हवा नहीं चल रही, पहले हवा चल रही थी बहुत तेज, तूफान आया हुआ था पूरी तरह से। और अभी बिजली बादल, यहाँ पे ना एक चीज और देखिए, ये देखो कितने जबरदस्त तरीके से बादल गरजते हैं ना, मैंने दिल्ली में भी नहीं देखा। डर लगता है रात को बिजली कड़कती है, बादल गरजते हैं ना, बहुत डर लगता है कि पता नहीं अब फटेगा। ये देखिए शर्मा जी काम करते हुए, पहली बार इन्होंने नारियल छीला है शायद, नहीं तो मैं ही छीलती थी।
इतनी झूठ बोल रही है।
पहली बार छीला आपने, घर पे मोनू भैया छीलते थे छोटे वाले, और या मम्मी।
अपनी जिंदगी में ना कम से कम बीस बार नारियल तो छीला होगा मैंने।
नहीं, मेरी मेरी लाइफ में तो पहली बार छीला, बचपन में छीला होगा पता नहीं। कहाँ लेके जा रहे हो इसको? डालते भी हैं, आपको पता भी है कुछ? ऐसे ही डाल दिया
ये कोको पीट होती है, मतलब नारियल की बनती है, बाजार में तो खरीद के लानी पड़ती है। और ये होता ही है कि मिट्टी है ना गमले में से निकलती जाती है। अगर नारियल के बुरादा वगैरह छील दे, छील के इसमें डाल देना तो वो, हाँ वो सब डाल देते हैं इसको ना।
तो वो नारियल के जो छिलके जो है वो भी डाल दो फिर। अच्छा नीचे वाले में डाल दो ये मम्मी।
बहुत सारे हमारे गमले क्या है कि इनकी ना मिट्टियां निकल गई हैं, तो मिट्टी निकल के इसको इससे भर देंगे तो मतलब जो पानी का रिसाव है वो कम हो जाएगा। प्लस में जो मिट्टी कट कट के है ना तो सारी निकल जाती है, इसमें जड़ें फंस जाती हैं, तो गमला भरा हुआ रहता है।
ओए आपने तो एक बार में तोड़ दिया, चार पांच बार लगे थे मेरे को तो टूटा भी नहीं। वो बढ़िया निकला है, कितनी देखो कितने दिनों का नारियल है ये।
जय हो भैया। ये मनिच्छा माता के मंदिर जब हम गए थे, और हुई हो अष्टमी चार नवंबर को, तीन तीन चार नवंबर के आसपास की है।
हो अष्टमी पे गए थे हम, आठ आठ तारीख थी, चार
आज क्या तारीख है
नहीं तीन चार नहीं आठ तारीख की होगी शायद, सात आठ की। दिवाली कब?
आप पता नहीं जब किया, अहोई अष्टमी दिवाली से पहले।
हाँ आठ तारीख की थी शायद।
तो बढ़िया नारियल निकला है।
और बढ़िया नारियल
तो भाई ये मन इच्छा जो भी हमारे इस, इस वीडियो को देख रहा है, मन इच्छा माता उनकी मनोकामना पूरी करें और हमारी माता जी को तो
उनकी आत्मा को शांति दें और जहां भी रखें खुश रखें।
खुश रखें। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ भाई कि अभी है ना, आप काफ़ी रिलेट कर पाएंगे उससे। सबको पता है सुशांत सिंह राजपूत ने जब सुसाइड किया तो आ, वो एक चैनल है रिपब्लिक भारत जिसके मालिक हैं अर्नब गोस्वामी, तो उनके ऊपर भी एक केस हुआ था कि उनके उनके कोई इंटीरियर डिजाइनर थे, तो उन्होंने शायद कुछ पैसे का इशू था कि उन्होंने पैसे, अर्नब गोस्वामी ने उनको पैसे नहीं दे पाए, तो उन्होंने सुसाइड कर लिया अपनी माताजी के साथ। फिर मीडिया में बात चली कि भाई क्या कह रहे थे वो कि
शर्मा जी जब लॉकडाउन लगा था ना मार्च में, बाईस मार्च तेईस मार्च से, इतनी सारे सूजी के पैकेट ले आए थे कि कोई सब्जी वब्जी कुछ भी आटा वाटा खत्म होगा ना तो सूजी के <laughs> का कुछ भी बना के खा लेंगे। तो वो सूजी अब खत्म हो रही है, अभी तो बहुत पैकेट रखे हुए हैं। हाँ जी, कैसे बने हैं सही सी बताना।
बढ़िया होने भाई, मजा आ गया। पहले एक बार खा लूंगा यार, फिर ठंडा हो जाएगा, पहले बातें करूंगा ना तो मजा नहीं आएगा। खा के ना फिर दोबारा से बताता हूँ एक जो बात कहनी थी।
Ganga जी चले। कल ही बोला था ठंड नहीं है, अब ठंड हो गई। <laughs>
तो भाई हुआ ये था कि जो जिस ठेकेदार का ठेकेदार ने आत्महत्या की थी उस रिपब्लिक भारत वाले केस में, और उसकी माताजी ने भी उस उनकी भी डेथ हो गई थी पता नहीं किन कारणों से। तो मीडिया में ये अटकल लगाई जा रही थी कि उनकी वाइफ का कुछ इन्वॉल्वमेंट है या किसी और बड़ी हाथ बड़ी मतलब कॉन्स्पिरेसी हो सकती है। तो यार मैं भी खुद सोच रहा था कि उनकी एक वीडियो नहीं, एक शायद फोटो वायरल हुई थी उस समय जो उस ठेकेदार की वाइफ की, वो अपने बच्चों के साथ एक साल बाद ही दुबई घूमने जा रही थी। तो मेरे को बड़ा अजीब सा लगा था, मैंने कहा यार ऐसे कैसे घूम सकते हैं, हस्बैंड की डेथ हो गई और वो। पर जब ये पच्चीस तारीख को हमारी माता जी का देहांत हुआ, उसके बाद दो तीन दिन तक तो इतना मन कर रहा था कि अजीब अजीब से ख्याल आ रहे थे। कई बार तो ऐसा मन कर रहा था कि आदमी दीवार में सर मार दूं या फिर भाग जाऊं जल्दी से खूब तेज, चाहे पैर फट जाए कट जाए, इस तरह के भाव उठ रहे थे। पर उनको रोका जा रहा था कि यार मैंने कुछ ऐसी हरकत करी तो फिर पीछे रहने वालों का क्या होगा, दुनिया मजाक बनाएगी, क्या हो गया, लड़का पागल हो गया है। तो इस तरह की सिचुएशन भाई जब डेथ के बाद आती हैं, दो तीन दिन बाद ही यार हमने सोचना शुरू कर किया कि मतलब सोचना क्या, अब आदमी रो रो के चौबीस घंटे तो रो नहीं सकता, फिर आदमी का पर, थोड़ा सा मन के भाव ऊपर और नीचे होते रहते हैं, तो वही हमारे भी हो रहे थे। फिर बीच बीच में मन करता कि यार चलो खाना नहीं खा खा लिया, उसके बाद थोड़े कुरकुरे मंगा लिए, कभी चिप्स मंगा ली, तो यही भाव चलता रहता था। तो यार ये जब आदमी दूसरों के लिए सोचता है ना तो बड़ा इजी होता है जज करना कि किसने क्या है। अब मुझे अब मुझे भी लग रहा है कि यार हो सकता है कि बेचारी विडो होने के बाद क्या सिचुएशन होती है घर के ऊपर, वो बच्चों के मन को बहलाने के लिए गई हो। देखिए माता पिता या पति या किसी भी खास परिवारजन और तो और जो खास दोस्त भी होते हैं उनका भी दुख बांटना इतना आसान नहीं होता। तो उसको ओवरकम करने के लिए आदमी कुछ चीज़ें करता है तो, और हम उसका मजाक उड़ा दे तो वो बहुत ही गलत बात है। तो थोड़ा सोचना चाहिए भाई किसी के बारे में, अगर आप उसका दुख नहीं बांट सकते तो कम से कम बढ़ाओ तो मत।
बरसात के बाद सारे पहाड़ और जो आसमान पे धूल लग रही थी ना, हल्की फुल्की धूल लगती थी यहाँ पे, बिल्कुल एकदम साफ क्लियर हो गया है और पहाड़ और पेड़ ऐसे धूले धूले से लग रहे हैं बिल्कुल।
तो भाई हमारे घर पे भी जब तक माता जी की तेरहवीं नहीं हुई ना तो थोड़े से विघ्न बाधाएं जैसे बोलती है ना, इस क्योंकि काम तो अशुभ टाइप का सा हो ही गया है, तो कुछ ना कुछ आते रहती हैं हमारे घर में। मतलब छोटा सा कलेश हो गया, कलेश क्या मतलब चीज़ें समझ नहीं आती। जैसे छोटे भाई को गुस्सा आ गया कि यार आप लोग समोसे खा रहे हैं क्या इस तरह से ना है, तो वो नाराज हो गया। तो उसी
एक्चुअली उन्होंने ना पहली बार सिचुएशन देखी थी, father के टाइम पे बहुत छोटे थे,
हाँ, वो चालीस साल का अब हो गया है, पर ये कि जब वो father गुजरे थे
तो वो सिक्स सेवन्थ में थे शायद, सेवन्थ में हो गए शायद, काफी छोटा।
आ, तो काफी छोटा था, मतलब बड़े हम थे यार, मैं ही कुल चौबीस साल का था, तो मेरे से वो नौ साल छोटा है, तो पंद्रह साल का आसपास होगा वो।
हाँ, पंद्रह साल।
तो ये हुआ ये कि भाई होता ये है कि जैसे जो छोटे हैं उनको ना, जिसको छोटे भी नहीं बड़े में भी कई बार समझ नहीं आती कि ऐसी घटना के साथ भी आदमी कैसे हंस बोल रहा है। तो हुआ यही कि भाई किसी ने समोसे मंगा लिए, भाई को गुस्सा आ गया, उसको काफ़ी समझाया हमने कि भाई ये चीज़ें चलती हैं, तेरह दिन इसीलिए होते हैं कि आदमी का मन और सा हो जाए। तो उसी दौरान हमारे गांव में है, हमारे मतलब गांव के रिश्ते में मामा जी लगते हैं, वो आए कह रहे यार बंटी भाई जब मेरी माता जी करीबन तीस पैंतीस साल पहले, यार आइडिया पता नहीं कितने साल पहले का है, तो वो कह रहे थे कि जब उनका देहांत हुआ तो इसी तरह से उनकी बड़ी बहनें या फिर और रिश्तेदार वगैरह खा पी रहे थे, तो कह रहे मेरे को इतना तेज गुस्सा आ रहा था ना कि इनके सब में लठ मार दूं।
फिर बाद में अब धीरे धीरे कह रहे मैं जैसे जैसे एक्सपीरियंस हुआ, बड़ा हुआ, इस तरह की डेथ में जाने लगा, तो फिर कह रहा अब समझ आया कि यार ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं, वरना आदमी दुख से ही मर सकता है, पागल हो सकता है।
एक तो जाता है उसके साथ पूरी फैमिली भी जा सकती है इस चक्करों में अगर।
हाँ, तो ये चीज़ें होती है भाई। तो मतलब किसी के एक्शन से कोई कुछ खा रहा है या पी रहा है, जैसे हम ही वीडियो बना रहे हैं तो इस
तो अब ये एक नहीं है कि हम बहुत खुश हो गए हैं, लेकिन ये है कि कुछ तो करना पड़ेगा अपने आप को बिजी रखने के लिए, थोड़ा भूलने के लिए।
बता रहा हूँ ना अब। हाँ,
और ये और ये पॉजिटिविटी भी होती है कि हम अपने बच्चों को क्या दिखाएंगे।
हालांकि पता
मेरी बेटी है वो कनाडा में <coughs> जब उसको पता, वो दादी की सबसे लाडली पोती थी, पोती ही थी मतलब, और वो इतना, क्योंकि वो मम्मी के साथ ना दिन हफ्ते हफ्ते भर रह जाती थी बाहर, तो वो सोचो वो जब उसने सुनी ना, वो मॉल में थी, मैंने वो सीन देखा जब मैंने कहा माँ जी नहीं रही, मतलब वो तो वो मॉल में ही बहुत बुरी तरह से रोने लगी। कम से कम एक घंटे तक मैंने उसको कॉल पे बात की तो कह रही माँ मम्मी मैं माँ जी को देख नहीं पाई, मम्मी माँ जी आप बोल दो झूठ बोल रहे हो, मतलब इतना ज़्यादा उसको शौक लगा।
आप समझ सकते हैं यार, एक बच्चा हजारों किलोमीटर दूर है, उसके मन पे क्या क्या सोच रही होगी,
आप समझ सकते हैं कि अगर हम और दुख में हो जाएंगे तो वो अभी भी फ़ोन करती है ना तो उसके आंखों से आंसू नहीं ख़त्म होते, क्योंकि हमने तेरह दिन रह के फिर भी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड किया, थोड़ा सा हंस बोल लिए, थोड़ा सा दुख दर्द हमारा चेंज हो गया, लेकिन उसका अभी नहीं हो पाया।
दुख दर्द बांट लिया है हमारा।
मैंने उसको बोला था आजा, पर फिर वही था कि पंद्रह दिन के लिए उसको आना था, फिर उसको वापस चले जाना था, तो मैंने कहा नहीं कम से कम दो महीने के लिए आओ हमारे साथ। तो ये है ना कि बच्चों के हम हमारे ऊपर बच्चों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, छोटे भाइयों की भी है, तो अगर हम ही स्ट्रॉन्ग नहीं बनेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा।
तो यार हाथ जोड़ हमें नहीं, देखिए मैं अपने लिए नहीं कह रहा, मैं तो सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि भाई दूसरे की सिचुएशन में जैसे हम बोल देते हैं ना, एक पहले से ही एजम्पशन कर लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं कि भाई ये इस तरह की चीज़ें हुई हैं, ये तो नाटक कर रहे हैं, या इस तरह का वो है कि घूमने क्यों जा रहे हैं। आपको नहीं पता यार, हमें भी नहीं पता होता था पहले, अब चीज़ें समझ आ रही हैं कि भाई कोई दुख तो किसी का कम हो नहीं सकता अनटिल अनलेस उसने खुद ही, जो खुद भी मार देता है, कई बार मर्डर भी कर देते हैं, मन के अंदर हमेशा पछतावा रहता है। तो मैंने कहा आप लोगों से भी शेयर कर दें।
कल
तो इसी के साथ कल कुछ हुआ है, <laughs> ये एक्सपीरियंस शेयर करेगी अपना।
कल एक भाई साहब मिले मेरे को, मेरी सारी फ्रेंड्स नीचे थी तो मैं आ रही थी, उन्होंने मेरे को घेर लिया। मैं ऐसी बातें पूछने लगी कि आंटी जी की बहुत याद है, क्योंकि मम्मी यहाँ रहती थी और वो सबसे हाय हेलो करके जाती थी। मुझे शौक इस बात का लगा कि हम जैसे वीडियो भी बनाते हैं तो देखे अकेले रहते हैं, घूमने भी जाते हैं तो ज़्यादातर अकेले ही होते हैं, हम बहुत कम जा रहे हैं आजकल। और आजकल क्या हम वैसे भी कम जाते हैं, और ये मास्क जो है ना हम पहले से ही बैंड लगाते थे अपने, अभी इनका वॉक करते वक्त ही कभी कभी होता है, लेकिन ज़्यादातर वॉक लगा ही होता था
आजकल क्या हम हम तो कोविड तो गया तेल ले, हमारा नहीं पता, मेरे हमारा लॉजिक ये है भाई, जब वातावरण शुद्ध है, हवा साफ है, तो मैं मास्क नहीं लगाता। मैं और ये कोविड से पहले भी मास्क लगाता था, शायद मोदी जी ने पूरा डब्ल्यू एच ओ ने से भी पहले हम मास्क लगा रहे थे दिल्ली में भी, और मैं यहाँ भी लगाता था जब डस्ट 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 उड़ती थी, हम स्कूटर पे मास्क लगा के जाते थे।
क्योंकि हम दिल्ली से ही लगा के आते थे। तो हुआ ये कि वो कह रहे कि इन्होंने ना सीरियसली नहीं लिया, मतलब ये तो मानते ही नहीं है कि कोविड है। अब वो जा रहे थे पार्टी में अपनी वाइफ के साथ।
हाँ उन्होंने ये, और वो भी शाम को।
अब ये बताइए शाम को इवनिंग में कोई मास्क नहीं था, क्या पार्टी, क्या मा, आ, क्या कोविड पार्टी के लिए नहीं है? पार्टी में कोविड को अलाउ अलाउड नहीं है पार्टी में? आप ये देखिए, आप ऐसी बात कर रहे हो कि मानते, और कैसे मानना होता है। हमने अभी तक कोई पार्टी अटेंड नहीं की, मेरे रिलेटिव मेरे उसमें भी थी, पर मैं करती भी, और मैं पर मैं किसी को ये नहीं कहती कि कोविड, बस ये है कि अगर आप कोविड को मानते हो, अगर आप इतना डेडली वायरस मानते हो तो आप घर में रहो, मत पार्टी अटेंड करो, मत जाओ कहीं भी।
हमारे यहीं पे नहीं, हमारी सोसाइटी में यहीं पे ऋषिकेश में एक है अंकल आंटी, वो जब से मार्च से वो निकले ही नहीं है, जो भी चीज आती है उसको बाहर रखते हैं, सैनिटाइज करते हैं, बुजुर्ग हैं।
हाँ, वो निकले ही नहीं है, वो बाहर ही रखते हैं। वो यू एस, उनके उनके बच्चे यू एस में रहते हैं, वो भी यहाँ पे आए हुए थे तो यहीं रुके हैं, वो घर से बाहर ही नहीं निकल रहे। वो भी गलत है कि वो कमजोर हो गए। अंकल आंटी ने मेरे से वेट मशीन मंगवाई, वो भी गार्ड के हाथ से कि वेट मशीन दे दो, बाहर रखी, शायद काफी देर तक रखी रही होगी, मुझे नहीं पता, और बाहर ही भेजा।
नहीं चलो जो भी
कह रहे बेटे
नहीं नहीं चलो वो डर एक अलग बात है, मैं समझा रहा हूँ कुछ एक चीज कि देखिए उनका ठीक है डर समझ आ गया, उन्होंने हंड्रेड परसेंट बोल करे भाई ठीक है पैसे की जरूरत नहीं है उनको, मतलब पैसा है, अपने घर में बंद है, वो उसी दिन से बंद है, लगा लो सात आठ महीने से बंद है, समझ आया उनका डर। पर मेरे को उन डबल स्टैंडर्ड लोगों का समझ नहीं आता जो शर्मा
आप रिटायरमेंट के बाद भी आपने जॉब ज्वाइन की है और आप जॉब कर जा रहे हैं, डे, डेली रेगुलर जा रहे हैं, तो आपका कैसा वायरस हो गया कि आपको जॉब पे जाओगे तो वायरस नहीं लगेगा?
नहीं श...
वो
जॉब पे जा रहे हैं, सब्जी मंडी में जा रहे हैं, ड्राइवर के साथ, जो ड्राइवर पता नहीं कहाँ का घूमता है उसके साथ आप गाड़ी में बैठते हैं, ऑफिस जाते हैं, हर जगह घूमते फिरते हैं, तो अब कोविड नहीं है।
आपका पर्सनल ड्राइवर नहीं है वो।
टेक्निकली मैं कह रहा हूँ कि ये कुछ ना कुछ लोचा है, पर मैं इनडायरेक्टली देखेंगे तो मैं डब्ल्यू एच ओ की और सरकार की सारी गाइडलाइन पालन करता हूँ कि मेरे साथ कुछ होता ही नहीं है, मेरी डिस्टेंसिंग इतनी होती है मेरी वाइफ के अलावा कि मेरे आसपास कुछ नहीं है। पर जो डबल स्टैंडर्ड के लोग हैं यार, पार्टी करेंगे, मस्ती करेंगे, सारे काम करेंगे, गले मिलेंगे, कोई डिस्टेंसिंग नहीं होगी, वहां पे दिक्कत नहीं है। पर हाँ मेरे शर्मा जी ने बोला है कि लोचा है, तो मेरे से कहना चाहते हैं भाई कोविड है, कोविड है, कोविड है, तो मैं अगर बोल भी दूंगा भैया हाँ हाँ यार मेरे से गलती होगी, कोविड बहुत खतरनाक है।
और उनके फेस पे एक अजीब सी स्माइल थी कि ये लोग तो मानते ही नहीं।
<laughs> हाँ
मुझे बहुत बुरा लगा सच में कि टोंट मारा था कि देखो तुम्हारी माँ गई ना, इसमें गई ना।
मतलब जैसे टॉन्टिंग वे में कि भाई मर गई ना तुम्हारी माँ। हाँ
अरे वा, वायरस अगर आ, आप तो मानते हो, चलो हमने नहीं माना है, आप मानते हो, आप क्यों पार्टी में जा रहे हो? क्या पार्टी में नहीं आएगा वायरस?
और नहीं, उनका मैं बताता हूँ, जब जब लॉकडाउन हुआ था यहाँ पे, जब यहाँ पे टेक्निकली मेड बंद थी, मतलब ऑफिशियली एक, हाँ, और एक दिन भी उन्होंने मेड बंद नहीं करी।
उनके घर में एक दिन भी बंद नहीं रही मेड, एक दिन भी। हाँ, हमने भी बंद कर दी थी दो महीने, हमारे घर मेड नहीं आई थी।
हमने नहीं, उस जब जब फर्स्ट अनलॉक से पहले हमें भी समझ नहीं आ रहा था ये वायरस है क्या है, तब हमने बंद कर दिया था कि क्या है। उसके बाद एनालाइज किया, तब लगा कि यार इतना नहीं है जितना फैलाया हुआ नाटक है। उन्होंने तब भी बंद नहीं की थी। बाकी ज्ञान हमारे को पेल रहे हैं।
और मैं सच बताऊं, अगर इनकी मदर को, मुझे, हमारे किसी भी उनकी फ्रेंड्स को लगता नहीं है, क्योंकि दस तारीख को उनकी कम से कम पंद्रह बीस फ्रेंड उनसे मिलने आई थी घर पे, और सब उनके गले लग के गई थी, गले लग के।
<laughs> और किसी का हार्ट का ऑपरेशन हुआ है,
और ग्यारह, हाँ, और सारी बुजुर्ग थी। और ग्यारह तारीख को वो एडमिट हुई, तेरह तारीख को कोविड का टेस्ट हुआ, तेरह तारीख को हम डायरेक्ट हॉस्पिटल में पहुंचे, इन्होंने खाना खिलाया। चौदह तारीख को जब उनका टेस्ट हो चुका था, रिपोर्ट आने वाली थी, मैंने उनको अपने हाथ से बिस्किट खिलाए और उनको उठा के लिटा के पूरा काम किया था, मतलब जो थे हम भी और सब नहीं, दूसरे ब्रदर की सब उनके पास बैठे हुए, उनके बेड पे बैठे हुए थे इनके मामा जी, हम मैं भी उनके बेड पे बैठी थी, उनके पैर वैर दबाए, उन, उनके मामा जी ने भी दबाए।
और हमारे बुजुर्ग रिश्तेदार वगैरह यार इस सुख दुख में हमारे साथ थे।
तो ऐसा
हालांकि टेक्निकली देखिए कोई सोचेगा कि इनको फंसा दिया जाए कुछ है, हमारे चौदह दिन से ज्यादा का क्वारंटाइन वो भी खत्म हो चुका है, पर ये
खत्म हो चुका है, क्योंकि मम्मी की डेथ हुई थी ट्वेंटी फिफ्थ को, और अब क्या टाइम, अब आज हो गई है ग्यारह तारीख हो गई है ना, ग्यारह तारीख हो गई है, तो हमारा क्वारंटीन पीरियड भी खत्म हो गया है।
आ,
लेकिन हमारे घर में किसी को भगवान की दया से अगर होता तो एक भी उनकी बुजुर्ग जो फ्रेंड I थी उनको होता। जरूरी नहीं है कि अगर रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई है तो वो कोरोना ही था उनको, कई बार रिपोर्ट भी झूठी हो जाती है।
मेरे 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 खुद के मौसा जी सत्तर साल के थे, सत्तर साल के अंदर शुगर, सोचिए वो बेचारे दोनों टाइम इंसुलिन के इंजेक्शन ले रहे हैं, वो हॉस्पिटल में मिले और तेरह के तेरह दिन उन्होंने हमारे को अकेला नहीं छोड़ा, हमेशा हमारे साथ रहे।
शुगर पेशेंट है और वो मिलने आए थे उनसे हॉस्पिटल में।
तो भाई फिर मैं कैसे मान लूं यार इतना खतरनाक है। तो भाई सिचुएशन को यार आप समझा करिए, किसी के सुख दुख को अगर बांट नहीं सकते तो उसका मजाक मत उड़ाइए। देखिए आज सुख मेरे साथ है, कल आपके साथ होगा, परसों किसी और के साथ होगा, ये तो जीवन की धारा है, ये चलती रहेगी। तो भाई मेरे मार्गदर्शक हैं भाई सलील समाधिया, उनका कल मैंने एक पोस्ट पढ़ रहा था, काफी अच्छी लगी, मैं सो, मैंने सोचा चलो आपके साथ भी उनकी बातें शेयर करता हूँ। तो उन्होंने कहा था यार जो ये सुख दुख आते हैं ना प, परिवार में या कभी भी हमारे जीवन के अंदर, तो भगवान हमारे को सुख दुख कुछ नहीं होता, बोलते हैं कि भाई अगर कोई कष्ट या दुख आया है तो हमें और मेहनत करनी है, काम करना है, रिश्तों को, अध्यात्म को, ईश्वर को, जिस मर्जी को सोच ले उसको और अच्छी तरह से समझने की जरूरत है। और जब सुख होता है तो बोलो भाई चलो आराम करो, रिलैक्स करो, चिल करो। तो हमारी घटना घटी है भाई, तो हो सकता है ईश्वर, जैसे हमारा थोड़ा सा बिजी हो गए थे, जिस भाव से हम Ganga जी के लिए आए थे या ईश्वर के लिए आए थे, उसमें एक थोड़ा सा पुश कर रहा है भगवान की, शर्मा जी और कुछ सोचो समझो ईश्वर के बारे में, अपने आगे की इस रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है।
अब रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है, पहले तो मम्मी बड़ी दिखाई देती थी, अब हम बड़े हो गए हैं।
आ, तो सिखाता है भाई भगवान, तो वही उन्होंने ये कष्ट दे के हमारे को कुछ सिखा सिखाया है। अब देखते हैं इसको कैसे निभाएंगे, आगे बढ़ेंगे। फाइनेंशियली भी ठीक करनी है चीज़ों को, कुछ जिम्मेदारियां भी उठानी है और आध्यात्मिक यात्रा में भी आगे बढ़ना है। तो मिले जुला स्वरूप है, वन साइडेड कोई कुछ भी नहीं है, पर सारी जिम्मेवारियां जो माता जी की थी वो हमारे ऊपर है। तो शायद वीडियो है ना काफ़ी लंबा हो गया, पता नहीं कितने मिनट का हो जाएगा, क्या होगा।
शर्मा जी का भाषण ज्यादा हो गया,
<laughs> नहीं यार जरूरी था, देखिए बैठ के हम बै, मैं ना सारी बातें बैठ के बोलना चाहता था। मैंने कहा कि इसको बोला भी था कि मैंने बैठ के ही बातें करते हैं, अपने भाव प्रकट कर देते हैं। देखिए हमारा उद्देश्य ही आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करना है, तो जो जो मन में जैसा आ रहा समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं फिर बोल रहा हूँ, हो सकता है मैं सौ प्रतिशत गलत हूँ, पर मेरे जो एक्सपीरियंस हो रहे हैं, मेरे जो मन में आ रही हैं, अगर मेरे उल्टी बातों से या जिसको लग रहा है कि गलत है तो भाई अगर कष्ट पहुंच रहा हो तो यार उसके लिए सॉरी, हाथ जोड़ के क्षमा मांगता हूँ। किसी के मन को दुखाने का कोई वो मतलब नहीं है, मकसद नहीं है, किसी किसी सरकार को मतलब गलत ठहराने का उद्देश्य नहीं है, पर जो चीज़ें लग रही हैं मेरे को मैं वैसी की वैसी बोल रहा हूँ।
शर्मा जी फिर लंबा कर लोगे भाषण। <laughs>
तो यार इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो
तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया और सब्सक्राइब कर दीजिए। और आप सब्सक्राइब, आप ना शेयर कम कर रहे हैं, पचास, अब तो मैं केक खा रही हूँ, सब कुछ खा रही हूँ, पचास हजार कर दो भाई। <laughs> छत्तीस हजार भी नहीं हो रहे। <laughs> हाँ,
चलो भाई मिलते हैं एक बढ़िया से वीडियो में। और यार एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, हर हर गंगे हर हर महादेव के साथ साथ अपने माता पिता का ख्याल रखिए। देखिए मेरी नहीं नहीं मैं बता रहा हूँ, देखिए मेरी अगर ये चली जाएगी एक और आ सकती है, बीवी आ सकती है, मैं चला जाऊंगा, एक हस्बैंड आ सकता है, बच्चे और पैदा हो सकते हैं, पर अगर माँ बाप चले गए ना, उनका धरती पे कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, कोई जुगाड़ नहीं है।
उनके साथ जरूर बैठिए।
तो वो लास्ट हमारी धरोहर है यार। जितनी भी उनकी जायज नाजायज जितनी पॉसिबल है उनको खुश रखने की कोशिश करें, जिस भी सिचुएशन में उनको थोड़ा सा खुश रख लें। और हर हर गंगे हर हर महादेव।
हर हर महादेव।